हाँ देखिए, अब हम देखते हैं कि हमने एक पर्टिकुलर पार्टिकल सेलेक्ट कर लिया। अब Hofstadter ने एक्सपेरिमेंटल सेटअप कैसा रखा था, तो आपके पास में Hofstadter experiment का जो एक्सपेरिमेंटल सेटअप है उसमें क्या-क्या है। सबसे पहले तो हमें पता है कि अब हमें इलेक्ट्रॉन जो है उसको क्या करना है, उसको हाई एनर्जी देनी है, उसको एसिलेट करना है। तो एसिलेट करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर एसिलेटर्स का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर हमने बहुत सारे एसिलेटर्स यूज़ किए और उन एसिलेटर्स की मदद से इलेक्ट्रॉन की एनर्जी बहुत ज़्यादा कर दी, उनको हाई एनर्जी पार्टिकल्स बना दिया। ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से आएंगे और हम चाहते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स इस साइड जाएं, तो हमने यहाँ पर एक पुंज अवरोधक लगा दिया, मतलब जो इलेक्ट्रॉन बीम है वो दूसरी साइड ना जाए, इसलिए हमने यहाँ पर एक अवरोधक लगा दिया। ठीक है, अब ये इलेक्ट्रॉन बीम जो है ये यहाँ से गई, यहाँ जाने के बाद में हमने एक स्लिट का प्रयोग किया। स्लिट का प्रयोग क्यों कर रहे हैं, क्योंकि डेफिनेटली हमारे पास में बीम है, बीम में क्या होगा, कुछ इलेक्ट्रॉन्स इधर, कुछ इलेक्ट्रॉन्स इधर, कुछ इधर, है ना। तो रेखा चित्र जो है या स्लिट का हम जब प्रयोग करेंगे तो ये क्या करेगा, जितनी भी इलेक्ट्रॉन्स बीम है उनको पैरेलल कर देगा। ठीक है, यहाँ से इन, इन छिद्रों में से जो बीम आई, जो इलेक्ट्रॉन्स आएंगे वो यहाँ से पैरेलल होकर के आएंगे, है ना। हमारे पास में पैरेलल रेज आएंगी, समांतर किरणें आएंगी। ठीक है, अब ये इलेक्ट्रॉन बीम यहाँ से जब जाएगी तो नॉर्मली हमारे पास में चार्ज पार्टिकल जो है वो हमेशा स्ट्रेट लाइन चलता है। अगर हमें उसको डिफ्लेक्ट करना है तो हमें वहाँ पर मैग्नेटिक या इलेक्ट्रिक फील्ड का यूज़ करना पड़ेगा। जब हम उस पर इलेक्ट्रिक या मैग्नेटिक फील्ड लगाते हैं तो वो क्या करता है, अपने पाथ से डेविएट हो जाता है, अपने पथ से विक्षेपित हो जाता है। तो यहाँ ये सब भी हम लास्ट वीडियो, लास्ट जो वीडियोज़ हैं न्यूक्लियर के उनमें स्टडी कर चुके हैं। तो यहाँ इलेक्ट्रॉन जैसे ही आएगा, इलेक्ट्रॉन का हमने इसका पाथ डेविएट किया है ना, इसको इसके पथ से विक्षेपित किया। तो उसके लिए हमने क्या किया, यहाँ पर एक मैग्नेटिक फील्ड लगाया और उस मैग्नेटिक फील्ड के थ्रू इसका जो पाथ था वो कैसा हो गया, कर्व में हो गया, है ना। इसका पथ कैसा हो गया, वक्र में हो गया। अब ये इलेक्ट्रॉन बीम यहाँ से जाएगी, यहाँ जाने के बाद में यहाँ मेरे पास में एक नाभिक है, हम ऐसा कह सकते हैं, है ना। एक्चुअल में अपने पास में क्या है, यहाँ टारगेट न्यूक्लियाई है और वो टारगेट किसका है, स्वर्ण पट्टिका का है। हमारे पास में एक गोल्डन फॉइल है, उस पर जाकर के इलेक्ट्रॉन बीम स्ट्राइक करेगी, है ना। और यहाँ पर कोलिजन कैसा होगा, इलास्टिक कोलिजन होगा, प्रत्यास्थ टक्कर होगी। और उसके बाद में जो इलेक्ट्रॉन है वो इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, यहाँ से स्कैटरिंग करेगा और इले-, जितने भी मल्टीपल इलेक्ट्रॉन्स हैं वो सारे स्कैटरिंग करेंगे। कुछ इलेक्ट्रॉन्स यहाँ जाएंगे, कुछ यहाँ जाएंगे, कुछ यहाँ जाएंगे, कुछ यहाँ जाएंगे। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमारे पास में है एक चुंबकीय स्पेक्ट्रोमीटर। स्पेक्ट्रोमीटर होता है स्पेक्ट्रम की स्टडी करने के लिए, जिसको आप क्या कर सकते हैं, आप मूव कर सकते हैं। ये स्पेक्ट्रोमीटर मैक्सिमम यहाँ तक मूव हो सकता है और यहाँ तक मूव हो सकता है। मतलब मैं इस स्पेक्ट्रोमीटर को है दे, इस स्पेक्ट्रोमीटर को पहले मैं यहाँ तक मूव करूँगी या हम कहीं यहाँ से स्टार्ट करेंगे। ये हमारे पास में सेंटर में, ये नाभिक का, हम ये कह सकते हैं नाभिक का केंद्र या टारगेट का जो सेंटर है, यहाँ पर है थीटा एंगल ज़ीरो।
ठीक है, अगर हम इस साइड जाएँगे तो भी एंगल इंक्रीज होगा, अगर मैं इस स्पेक्ट्रोमीटर को लेकर के इस साइड जाऊँगी तो भी एंगल इंक्रीज होगा, और अगर मैं इस साइड जाऊँगी तो भी एंगल इंक्रीज होगा। ठीक है, यहाँ से भी हम इस तरफ एंगल मेज़र करते हैं और इस तरफ भी एंगल मेज़र करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, हम ये देखते हैं कि अपने पास में पर्टिकुलर एंगल, ये जो एंगल है इसको हम बोलते हैं स्कैटरिंग एंगल या प्रकीर्णन कोण। ये कहलाता है आपका स्कैटरिंग एंगल या प्रकीर्णन कोण। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक ग्राफ बनाएँगे कि हमारे पास में पर्टिकुलर किस एंगल पर कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आए। ठीक है, तो यहाँ पर हम एक ग्राफ ड्रॉ करते हैं और फिर उसको स्टडी करते हैं, उससे हमें न्यूक्लियस के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है। बस शॉर्ट में हम देख लेते हैं हमने क्या क्या यूज़ किया। इलेक्ट्रॉन एसिलेटर यूज़ किया, इलेक्ट्रॉन त्वरक यूज़ किया जिससे इसकी एनर्जी बहुत हाई हो गई। उसके बाद हमने एक स्लिट यूज़ की, स्लिट से क्या होगा कि हमें इलेक्ट्रॉन्स की समांतर किरणें मिलेंगी। उसके बाद हमने इलेक्ट्रॉन का पथ डेविएट करने के लिए हमने एक चुंबकीय विक्षेपक का यूज़ किया, है ना। उसके बाद हमने इलेक्ट्रॉन्स बीम को कहाँ इंसिडेंट किया, टारगेट पे इंसिडेंट किया, कैसे, लंबवत। और यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो डिफरेंट डायरेक्शंस में स्कैटरिंग होगी, जिनको हम क्या करेंगे, एंगल्स के साथ में थीटा के रेस्पेक्ट में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को ऑब्जर्व करेंगे। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको नोट्स में क्या लिखना है, नोट्स में सबसे पहले आप उद्देश्य बता देंगे। उद्देश्य बताने के बाद आप लिखेंगे नाभिक की आंतरिक संरचना को जानने के लिए प्रकीर्णन होने वाले कण की तरंगदैर्ध्य, मतलब जो स्कैटरिंग पार्टिकल है उसकी वेवलेंथ कैसी होनी चाहिए, नाभिक के आकार की कोटि की होनी चाहिए। न्यूक्लियस का साइज और जो स्कैटरिंग पार्टिकल है उसकी वेवलेंथ दोनों का सेम ऑर्डर होना चाहिए। ठीक है, अगर उसके लिए हम लाइट वेव्स लें तो प्रकाश की तरंग दैर्ध्य कितनी है, ten to power minus seven metre की है। उस समय मैंने जल्दी जल्दी में लिख दिया था। देखो लाइट वेव्स जो है वो फोर थाउजेंड से सेवन थाउजेंड एंगस्ट्रॉम में होती हैं, है ना। तो अगर हम एंगस्ट्रॉम को लिखेंगे ten to power minus ten metre, तो ये आपके पास में आ जाएगा फोर टू सेवन और यहाँ आ जाएगा ten to power minus seven metre. ठीक है, ये चीज़ आ जाएगी। ये मैंने थोड़ा सा मिस्टेक वहाँ कर दी थी, है ना। तो यहाँ पर प्रकाश की तरंग दैर्ध्य जो है ये आपके पास में किस में आएगी, ten to power minus seven metre में, जबकि नाभिक का आकार जो है वो किसमें है, फर्मी में है। तो हम लाइट वेव्स के थ्रू न्यूक्लियस को डायरेक्टली नहीं देख सकते। तो यहाँ पर अपने पास में हम किसको लेते हैं, न्यूट्रॉन्स को। अगर न्यूट्रॉन्स लें तो अनचार्ज पार्टिकल हैं, तो नाभिक के आवेश के साथ विद्युत चुंबकीय अनुन्य क्रियाएं नहीं करता है। फिर हम लेते हैं यहाँ पर उच्च ऊर्जा के इलेक्ट्रॉन, उनकी एनर्जी हमने कितनी रखी, 200 से 500 मेगा इलेक्ट्रिक वोल्ट रखी।
पर नाभिकीय बल कार्य नहीं करता है। न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है कि जैसे अगर मेरे पास में ये एक न्यूक्लियस है, इसके अंदर बहुत सारे मेरे पास में ये प्रोटॉन्स हैं और ये न्यूट्रॉन्स हैं, है ना। तो यहाँ पर क्या होता है, एक शॉर्ट रेंज का न्यूक्लियर फोर्स लगता है, लेकिन वो जैसे अगर ये प्रोटॉन है तो ये कुछ डिस्टेंस तक ही न्यूक्लियर फोर्स लगा पाएगा। तो ये न्यूक्लियर फोर्स जो है ये इलेक्ट्रॉन्स पे वर्क नहीं करता है, ठीक है। प्लस नाभिक में कैसा है, पॉजिटिव चार्ज है, प्रोटॉन्स है, और इलेक्ट्रॉन कैसा है, नेगेटिव चार्ज है। तो नाभिक और इलेक्ट्रॉन के मध्य कूलाम बल कार्य करेगा, मतलब हम कह सकते हैं कि न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन का इंट्रैक्शन होगा, है ना, जिससे नाभिक में आवेश वितरण की जानकारी ले सकते हैं। अगर आप इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा 200 मेगा इलेक्ट्रिक वोल्ट से 500 मेगा इलेक्ट्रिक वोल्ट तक कर देते हो तो आपके पास में उसकी वेवलेंथ जो है उसका ऑर्डर किसमें आ जाता है, फर्मी में आ जाता है। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देखिए, सबसे पहले हम लोग नोट्स में क्या करेंगे, नोट्स में सबसे पहले हम उद्देश्य लिखेंगे, उसके बाद हम बताएंगे कि हमने कण का चुनाव कैसे किया, उसके बाद आपका डायग्राम आएगा और डायग्राम के बाद आप डायग्राम को एक्सप्लेन करेंगे एक्सपेरिमेंटल सेटअप को। तो उसमें हमें क्या लिखना है, इलेक्ट्रॉन को, ये मैंने शॉर्ट में लिख दिया है, आप लोग पूरा इलेक्ट्रॉन ही लिखें जब आप फाइनल एग्जाम में लिखें। इलेक्ट्रॉन को त्वरित त्वरित्रों मतलब जो एसिलेटर्स हैं उनके थ्रू, है ना, त्वरित्रों के द्वारा त्वरित करके, मतलब उसको हमने उसकी वेलोसिटी को बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर दिया, त्वरित करके उच्च ऊर्जा के इलेक्ट्रॉन पुंज के रूप में प्राप्त करते हैं, है ना। कैसे प्राप्त करेंगे इलेक्ट्रॉन पुंज के लिए, हम स्लिट लगाएंगे, स्लिट लगाएंगे तो जितनी भी रेज हैं वो पैरेलल होकर के आएंगी, हमें एक शार्प बीम, शार्प बीम मिलेगी, ठीक है। इसका संवेग विश्लेषण करने के बाद चुंबकीय विक्षेपक की सहायता से स्वर्ण पर्णिका पर लंबवत आपतित करते हैं। हमने उनका मार्ग डिफ्लेक्ट कर दिया, अब वो कहाँ जाएंगे, वो लंबवत आपतित होंगे किस पर, जो आपके पास में गोल्ड वाला न्यूक्लियस है उस पर। इलेक्ट्रॉन स्वर्ण पर्णिका से प्रत्यास्थ टक्कर के पश्चात इलास्टिक कोलिजन करेगा, उसके बाद में विभिन्न कोणों पर प्रकीर्णित हो जाते हैं, उसके बाद अलग-अलग एंगल पर स्कैटर्ड हो जाएंगे। प्रकीर्णित इलेक्ट्रॉन्स का चुंबकीय स्पेक्ट्रोमीटर की सहायता से संवेग विश्लेषण करते हैं। जो स्कैटरिंग हुए इलेक्ट्रॉन अलग-अलग एंगल पर, है ना, ये अपने पास में, ये मेरे पास में न्यूक्लियस है, यहाँ से इलेक्ट्रॉन बीम ने स्ट्राइक किया और यहाँ से ये अलग-अलग एंगल पर स्कैटर्ड हो गए, है ना। ये मेरे पास में, जैसे ये मेरे पास में थीटा वन है, ये थीटा टू है, अलग-अलग एंगल पर स्कैटर्ड होंगे। किसी अक्ष के सापेक्ष स्पेक्ट्रोमीटर को घुमाकर, यहाँ जो हमने स्पेक्ट्रोमीटर लगा रखा है एक्चुअल में इसको मूव करते हैं और मूव करके हम देखते हैं कि हमें नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स कितने मिल रहे हैं किस पर्टिकुलर एंगल पर। तो स्पेक्ट्रोमीटर को घुमाकर इलेक्ट्रॉन पुंज की तीव्रता का अभिलेखन किया जाता है। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
देखिए, इसके बाद हम नोट्स में क्या लिखेंगे, इस प्रयोग में इलेक्ट्रॉन प्रकीर्णन के लिए, इलेक्ट्रॉन स्कैटरिंग के लिए अवकली प्रकीर्णन परिक्षेत्र, जिसको हम बोलते हैं डिफरेंशियल स्कैटरिंग क्रॉस सेक्शन, इसको हम सिग्मा से रिप्रेजेंट करते हैं। और ये फंक्शन किसका होता है, ये थीटा का फंक्शन होता है तथा थीटा का मापन करते हैं। अब आप देखो differential scattering cross, cross section होता क्या है। जैसे अगर आपके पास में हम डेफिनेशन देख लेते हैं, ये आपको नोट्स में नहीं लिखनी है, ये आपको समझाने के लिए। स्कैटरिंग क्रॉस सेक्शन क्या होता है, the area around the nucleus facing incident particle, है ना, where incident particle interact with nucleus. मतलब जैसे अगर सपोज किया मैंने यहाँ से बहुत सारे पार्टिकल्स को भेजा, ये वेव गई है ना, ये अपने पास में पूरी एक बीम गई, लेकिन इसमें से कुछ ही, कुछ ही रेज ऐसी हैं जो न्यूक्लियस से साथ में इंटरेक्ट करेंगी और कुछ रेज ऐसी हैं जो बिना इंटरेक्शन के निकल जाएँगी। तो वो एरिया जिसके अंदर अंदर अपने पास में ये जितनी भी इंसिडेंट रेज हैं, ये जितनी भी आपतित किरणें हैं, ये न्यूक्लियस से इंट्रैक्शन करें, वो न्यूक्लियस का कहलाता है न्यूक्लियस का डिफरेंशियल क्रॉस सेक्शन, उसको हम बोलते हैं डिफरेंशियल क्रॉस सेक्शन। और वो डिफरेंशियल क्रॉस सेक्शन अपने पास में क्या है, एक पर्टिकुलर एरिया है, है ना, जिसको हम सिग्मा से रिप्रेजेंट करते हैं, और वो कितना होता है, पाई आर स्क्वायर। आर क्या होता है आपके पास में, रेडियस ऑफ न्यूक्लियस, ठीक है। इसके साथ में हम दो, हम एक ग्राफ बनाते हैं, उस ग्राफ में हम एक्स और वाई एक्सिस लेते हैं। एक एक्सिस पर आप लोगे एंगल थीटा और एक एंगल पर, एक, आ, एक्सिस पर आप लोगे आप यहाँ पर सिग्मा, सिग्मा थीटा, ठीक है। तो यहाँ अपने पास में स्कैटरिंग एंगल क्या होगा वो देख लेते हैं हम। देखो अगर आपके पास में ये एक टारगेट न्यूक्लियस है, यहाँ से आपने रेस को भेजा, इलेक्ट्रॉन बीम को भेजा, ये आपके पास में वो स्वर्ण पट्टी पर्णिका है, तो यहाँ से बीम जाएगी और यहाँ स्ट्राइक करने के बाद में ये यहाँ से डिफ्लेक्ट हो जाएगी, है ना, इसका मार्ग यहाँ से डेविएट हो जाएगा। तो यहाँ से ये जो डेविएशन हुआ, ये एंगल है अपने पास में स्कैटरिंग एंगल थीटा, जो हर एक रे के लिए अलग-अलग आएगा। रे यहाँ डिफ्लेक्ट होती तो मेरे पास में एंगल अलग आता, ठीक है। ये है अपने पास में स्कैटरिंग एंगल थीटा। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हाँ देखिए यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि जो एक्सपेरिमेंटल सेटअप था उसमें जो आपके पास में चुंबकीय स्पेक्ट्रोमीटर था उसको आप करेंगे मूव, जिससे आपके पास में स्कैटरिंग एंगल नाभिक के रेस्पेक्ट में हम उसको जब मूव करेंगे तो अपने पास में स्कैटरिंग एंगल चेंज होगा और हम वहाँ पर, अ, स्कैटरिंग एंगल के रेस्पेक्ट में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कैलकुलेट करेंगे। जब आप डिफरेंशियल क्रॉस सेक्शन कैलकुलेट करेंगे तो इनडायरेक्टली आपके पास में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कैलकुलेट होंगे। तो आपके पास में जो हाफ Hofstadter experiment है उसके थ्रू अपने पास में जो ग्राफ आएगा वो ग्राफ जो है वो इस टाइप से आएगा, इस शेप में, ठीक है। हमने यहाँ पर सैंपल लिया है ऑक्सीजन और इलेक्ट्रॉन की एनर्जी है 420 मेगा इलेक्ट्रिक वोल्ट। अब हम लोगों ने रदरफोर्ड स्कैटरिंग स्टडी किया और रदरफोर्ड स्कैटरिंग क्या कहता है कि डिफरेंशियल क्रॉस सेक्शन जो है that is inversely proportional to sine theta by two the power four. Means क्या है कि जैसे जैसे हम स्कैटरिंग एंगल, प्रकीर्णन कोण थीटा को हम इंक्रीज करेंगे तो क्या होगा, अपने पास में डिफरेंशियल क्रॉस सेक्शन जो है ये डिक्रीज होता जाएगा, ठीक है। तो अब हम देखते हैं कि रदरफोर्ड ने जो स्कैटरिंग बताई थी वो यहाँ सेटिस्फाई हो रही है। तो यहाँ हम देखते हैं कि देखो यहाँ से स्कैटरिंग एंगल इंक्रीज हो रहा है, है ना, और यहाँ से अपने पास में ये नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन या डिफरेंशियल क्रॉस सेक्शन जो है ये धीरे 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 कम हो रहा है। ये शर्त यहाँ तक तो सेटिस्फाई हो गई, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, मिनिमा के बाद में सडनली यहाँ से इंक्रीज हो गया, है ना, हमें ऐसा भी मिला। तो रदरफोर्ड ने जो बताया वो यहीं तक सेटिस्फाई हुआ। अब इसने यहाँ पर हॉफस्टेडर ने एक नई चीज़ को ऑब्जर्व किया, ठीक है। तो यहाँ पर लेकिन हमें यहाँ पर निम्निष्ठ मिनिमा, एक तो हमें यहाँ पर एक मिनिमम मिला ये वाला, ठीक है, तथा एक द्वितीयक उच्चिष्ट सेकेंडरी मैक्सिमा भी प्राप्त हुआ। ये सेकेंडरी मैक्सिमा, क्योंकि मैक्सिमम तो यहाँ मिलेगा ना सेंटर पे, ये नाभिक का सेंटर है, है ना, यहाँ पर थीटा एंगल ज़ीरो है ना, तो हमारे पास में क्या था, हमारे पास में ये टारगेट न्यूक्लियाई था और यहाँ से हमने एंगल मेजर किया था इस साइड और इस साइड, तो हमारे पास में यहाँ थीटा इक्वल्स टू ज़ीरो है, है ना, ये थीटा इक्वल्स टू ज़ीरो पे यहाँ हमें मैक्सिमम मिल रहा है, तो ये तो सेंट्रल मैक्सिमा है, तो इसको हम बोलेंगे सेकेंडरी मैक्सिमा द्वितीयक उच्चिष्ट, है ना। तो हमें क्या मिल रहा है, लेकिन हमें यहाँ निम्निष्ठ तथा एक द्वितीयक उच्चिष्ट, यहाँ सेकेंडरी मैक्सिमा भी प्राप्त हुआ। यहाँ हम एक परिकल्पना लेते हैं। परिकल्पना क्यों लेते हैं, हम सबने ऑप्टिक्स स्टडी किया हुआ है, उसके बेसिस पे हमने एक हाइपोथेसिस ली कि नाभिक से विवर्तन हुआ है, है ना। हमने क्या पकड़ा, नाभिक से क्या हुआ है, विवर्तन हुआ है, अर्थात नाभिक का व्यवहार एक स्लिट की भांति है, ठीक है। ऐसा हमने क्यों ऑब्जर्व किया, आप लोग, आप लोग ये देखिए, यहाँ तक तो आप लिखेंगे नोट्स में, इसके नीचे वाली बात आपको समझाने के लिए है। ऐसा हमने क्यों लिया, देखो ये लाइट सोर्स है, है ना, लाइट सोर्स से हमने लाइट इंसिडेंट की किस पे, एक सर्कुलर अपर्चर पे, मतलब हमने एक द्वारक पे लाइट को इंसिडेंट किया। तो द्वारक क्या करेगा, अगर जैसे मेरे पास में ये खोखला गोला है तो द्वारक क्या करेगा, उसके अंदर से लाइट को जाने देगा, है ना, उसके अंदर से लाइट को जाने देगा। तो ये अगर मैं मेरे पास लाइट सोर्स जो है यही सर्कुलर अपर्चर है, तो यहाँ से तो लाइट जाएगी और इसके ये जो किनारे हैं यहाँ से लाइट बैंड होगी, ठीक है। तो इसको जब हम स्टडी करते हैं तो हमारे पास में साइन थीटा जो अपना डिफ्रैक्शन एंगल है, जहाँ लाइट जितने एंगल पर डिफ्रैक्टेड हो रही है, जितने एंगल पर विवर्तित हो रही है, उसके लिए फॉर्मूला आता है sine theta equals to one point two two lambda by D. Lambda प्रकाश की तरंग दैर्ध्य है और डी है डायमीटर ऑफ सर्कुलर अपर्चर, जो आपके पास में वृत्ताकार द्वारक है उसका व्यास है अपने पास में डी।
तो जब हम इसका इंटेंसिटी डिस्ट्रीब्यूशन कर्व देखते हैं तो वो हमें इंटेंसिटी डिस्ट्रीब्यूशन कर्व जो है वो भी हमें इसी टाइप का मिलता है, है ना। वो भी हमें ऐसा ही मिलता है कि अपने पास में यहाँ से मैक्सिमम इंटेंसिटी मिलती है, मैं यहाँ बना देती हूँ, यहाँ मैक्सिमम इंटेंसिटी मिलती है, उसके बाद में मिनिमम होती है, फिर उसके बाद में सेकेंडरी मैक्सिमम मिलता है, फिर इंटेंसिटी और कम होती है और ऐसे डिस्टेंस के साथ में इंटेंसिटी कम होती जाती है। तो हमने यहाँ पर एक अनुमान लगा लिया कि हो सकता है कि नाभिक से विवर्तन हुआ है और नाभिक किसकी तरह व्यवहार कर रहा है, एक स्लिट के भांति व्यवहार कर रहा है, एक सर्कुलर अपर्चर की तरह से, एक वृत्ताकार द्वारक की तरह से व्यवहार कर रहा है। ठीक है, ये हमने कंक्लूजन निकाल लिया। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देखिए अब यहाँ पर हमें ये मालूम पड़ गया कि नाभिक जो है वो एक स्लिट के भांति व्यवहार कर रहा है। तो जब हम वहाँ पर जो सर्कुलर अपर्चर है उसका डायमीटर कैलकुलेट कर सकते हैं, तो यहाँ पर हमारे पास में फॉर्मूला आ गया, उस फॉर्मूले से हम नाभिक का डायमीटर भी कैलकुलेट कर सकते हैं। हमें न्यूक्लियस जो है उसका इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में ही तो जानकारी चाहिए, तो हम डायमीटर कैलकुलेट कर सकते हैं। तो देखो आपके पास में जो सर्कुलर अपर्चर से जो एक्सप्रेशन आया था वो मिनिमा के लिए आया था, निम्निष्ठ के लिए आया था कि इस निम्निष्ठ पर कितना होगा अपने पास में sine theta equals to one point two two lambda by D होगा। ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास में डायमीटर के लिए फॉर्मूला कितना आ गया one point two two lambda upon sine theta. ठीक है, तो अब अपने को डायमीटर डी कैलकुलेट करना है, तो थीटा कितना है, यहाँ पर हमने एक्सपेरिमेंटल डाटा को चेक किया तो थीटा लगभग आया कितना 45 डिग्री, थीटा 45 डिग्री, थीटा तो आ गया। अब हमें क्या कैलकुलेट करना है, लैम्डा, तभी डायमीटर कैलकुलेट होगा। लैम्डा कितना है, H C upon E, H C की वैल्यू कितनी है 1240 मेगा इलेक्ट्रिक वोल्ट फर्मी, और इलेक्ट्रॉन की एनर्जी कितनी है 420 मेगा इलेक्ट्रिक वोल्ट। तो यहाँ पर आप इसको कैंसिल करोगे तो ये आएगा 2.95 फर्मी, जो नियर अबाउट 3 फर्मी है। ठीक है, अब हमने डायमीटर कैलकुलेट किया यहाँ से D equals to 1.22 lambda upon sine theta, 1.22 into sine, ये लैम्डा, लैम्डा की वैल्यू नियर अबाउट 3 है तो मैंने यहाँ 3 ले लिया, और साइन थीटा, थीटा कितना है 45 degree means sine theta one by root two, तो वन इंटू रूट टू, इसको सॉल्व करोगे 5.2 फर्मी। तो यहाँ से अपने पास में ये तो डायमीटर आया, रेडियस कितनी आई D by two, five point two upon two से टू पॉइंट सिक्स फर्मी, जो नियर अबाउट कितना आ गई 3 फर्मी आ गई। ठीक है, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि नाभिक का आकार, नाभिक का आकार आपको किससे मालूम पड़ेगा, डायमीटर से मालूम पड़ेगा, और डायमीटर कितना है 5.2 फर्मी, और इलेक्ट्रॉन की तरंग दैर्ध्य कितनी है 2.9 फर्मी।
इसका मतलब क्या है अपने पास में कि ऑर्डर ऑफ वेवलेंथ इक्वल है किसके, डायमीटर ऑफ न्यूक्लियस के, लगभग समान है। और अपने पास में विवर्तन के लिए आवश्यक शर्त क्या होती है कि आपके पास में तरंग दैर्ध्य की कोटि, ऑर्डर ऑफ वेवलेंथ के साथ साथ में जो आपके पास में जिससे विवर्तन कराना है उसका आकार, दोनों का ऑर्डर कैसा होना चाहिए, सेम होना चाहिए, है ना, समान कोटि के होने चाहिए। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन जो है उसकी वेवलेंथ और जो न्यूक्लियस जिससे इंटरेक्शन करना है उसका डायमीटर, दोनों का सेम ऑर्डर है। इसका मतलब क्या है, डिफ्रैक्शन पॉसिबल है, विवर्तन संभव है। तो हमारी जो परिकल्पना थी उससे हमें ये कंक्लूजन तो मिल गया कि न्यूक्लियस से क्या हुआ है, इलेक्ट्रॉन का डिफ्रैक्शन हुआ है। अब हम लोग देखते हैं न्यूक्लियस का चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन। ये आपको नोट्स में लिखना है, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हाँ देखिए, अब हम लोग देखते हैं इसका चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, मतलब हमें जो प्रयोगों से ये जो ग्राफ प्राप्त हुआ उसके आधार पर नाभिक का आवेश वितरण किस प्रकार का है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, अगर अपने पास में नाभिक जो है एक बिंदुवत आवेश की बात ही होता है ना, तो अपने पास में क्या होना चाहिए था कि बिंदुवत आवेश जब होता, जब अपने पास में नाभिक की एक पर्टिकुलर एक सतह होती है ना, एक हम उसकी एक लिमिट डिफाइन कर पाते, है ना, तो उस कंडीशन में क्या होता है, नाभिक का जितना भी आवेश है वो सब एक जगह रहता और यूनिफॉर्म रहता, है ना। मतलब जितना भी चार्ज है वो अपने पास में कैसा होता है, यूनिफॉर्म होता और पूरा यहाँ नाभिक में रहता, और नाभिक का जो आवेश वितरण है उसका घनत्व बहुत ज़्यादा होता है क्योंकि सारा चार्ज जो है सारा का सारा एक ही जगह पे है, ठीक है। तो हम एक लिमिट डिफाइन कर सकते थे कि यहाँ तक नाभिक है या नाभिक का चार्ज जो है वो यहाँ तक फैला हुआ है, ये नाभिक की सतह है, और इसके आउटसाइड में जो चार्ज डेंसिटी है, मतलब हम कह सकते हैं जो आवेश घनत्व है रो आर, वो कितना है, ज़ीरो है, और अंदर रो आर की वैल्यू बहुत ज़्यादा है। तो अपने पास में ग्राफ कैसा आता, अगर नाभिक बिंदुवत आवेश की तरह होता तो ए, मैंने यहाँ नोटेशन दे रखा है ए, तो अपने पास में ग्राफ कैसा आता है, रो आर में और आर में। जैसे जैसे नाभिक से ये आर डिस्टेंस बढ़ता तो क्या होना चाहिए था, चार्ज डेंसिटी पहले तो मुझे कांस्टेंट मिलती क्योंकि सब जगह समान रूप से वितरित है, और उसके बाद क्या है, बाहर चार्ज डेंसिटी कैसी है, ज़ीरो है, आवेश वितरण कैसा है, ज़ीरो है। तो ऐसा ही होना चाहिए था। पहले मेरे पास में जो अपने पास में ये जो आर जा रहा है, है ना, ये आर वेरिएबल जो जा रहा है, जैसे जैसे ये आर बढ़ेगा तो चार्ज डेंसिटी मुझे कांस्टेंट मिलनी चाहिए थी, और सडनली क्या होना चाहिए था, जैसे ही हम नाभिक से बाहर आए यहाँ ड्रॉप हो जाना चाहिए था, चार्ज ख़त्म, है ना, ये बाउंड्री ख़त्म होते ही चार्ज ख़त्म, और रो जो है अपने पास में कितना हो जाना चाहिए था, ज़ीरो हो जानी चाहिए थी। लेकिन हमें प्रयोगों से बी वाला कर्व प्राप्त हुआ, बी वाला कर्व जो है वो प्रयोगों से प्राप्त हुआ। इसमें क्या हुआ, ये जो चार्ज डेंसिटी रो है ये अपने को सेंटर पे मिली maximum, theta equals to zero. Spectrometer में जो न्यूक्लियस था यहाँ से हमने स्कैटरिंग एंगल मेज़र किया ना थीटा इक्वल्स टू ज़ीरो से, तो यहाँ थीटा इक्वल्स टू ज़ीरो पे तो मुझे मैक्सिमम मिला चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, है ना, आवेश वितरण। और उसके बाद में धीरे धीरे ये आवेश वितरण कम होता गया और कम होने के बाद में कुछ टाइम तक तो ये कांस्टेंट रहा और उसके बाद में ये ग्रेजुअली डिक्रीज़ हुआ, धीरे से ये यहाँ से एकदम सडनली ये डिक्रीज़ हुआ और डिक्रीज़ होकर के यहाँ जाके ये ज़ीरो हो गया, ठीक है, लगभग नगण्य हो गया, ठीक है। तो हमने यह निष्कर्ष निकाला पहला तो कि नाभिक की कोई स्पष्ट सीमा नहीं है, है ना। क्यों नहीं है? क्योंकि देखो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन क्या हो रहा है, पहले तो कांस्टेंट और फिर क्या हो रहा है, ज़ीरो नहीं हो रहा, धीरे धीरे डिक्रीज हो रहा है। इसका मतलब मेरे पास में यहाँ भी चार्ज है और यहाँ ज़्यादा चार्ज है और उसके बाद में थोड़ा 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 कम चार्ज है और बिल्कुल फिर नगण्य है। तो मेरे पास में एक्चुअल में कैसा होना चाहिए, एक्चुअल ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए कि पहले तो मेरे पास में नाभिक में एक जगह है केंद्र के चारों ओर जहाँ पर बहुत सारा चार्ज है, बहुत डेंस है, घनत्व बहुत ज़्यादा है, बहुत सारा चार्ज है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूशन डिस्ट्रीब्यूटेड है, है ना, समान रूप से वितरित है। और उसके बाद क्या होना चाहिए, उसके आसपास आर, जैसे हम सेंटर से आर जाएंगे तो पहले तो हमारे पास में ये चार्ज हमें यहाँ से मिलेगा, कांस्टेंट मिलेगा यहाँ तक। उसके बाद क्या होगा, ये धीरे धीरे कम होगा। तो ये हम इसके बाहर जैसे ही हम आर पे जाएंगे तो यहाँ हमें कुछ चार्ज मिलेगा, है ना, कुछ चार्ज इस तरीके से बिखरा बिखरा हुआ मिलेगा। तो हम क्या कह सकते हैं कि नाभिक की कोई स्पष्ट सीमा नहीं है, है ना। क्या हो रहा है, चार्ज जो है वो समान रूप से वितरित है केंद्र के चारों ओर, लेकिन उसके आसपास और जगहों पे थोड़ा-थोड़ा वितरित है। नाभिक के केंद्र से कुछ दूरी तक घनत्व अत्यधिक रहता है, है ना, ये कुछ दूरी तक घनत्व अत्यधिक रहता है और फिर घटने लगता है, है ना। और इसमें ग्राफ में भी ये आ रहा है, कुछ दूरी तक तो घनत्व अत्यधिक है, उसके बाद क्या हुआ, ये यहाँ से डिक्रीज हो गया। सेकंड कंक्लूजन हमने क्या निकाला, नाभिकीय पृष्ठ वह पृष्ठ है जिसके अंदर नाभिकीय पदार्थ का घनत्व पृष्ठ के दूसरी ओर की तुलना में अत्यधिक है। ऐसा ही है ना, ये नाभिकीय पृष्ठ है, इसको हम बोलते हैं न्यूक्लियस की कोर। यहाँ पर अपने पास में कैसा है, आवेश वितरण का घनत्व बहुत ज़्यादा है, किसकी तुलना में, इसकी तुलना में, तो इसको हम बोल सकते हैं नाभिकीय पृष्ठ। वैसे हम नाभिक की कोई सतह डिफाइन नहीं कर सकते, हम एक, अ, उस पर कोई पर्टिकुलर लिमिट नहीं दे सकते, हम एक अंदाज़ा लगा सकते हैं, ठीक है। और नाभिक के केंद्र से पृष्ठ की दूरी नाभिक की त्रिज्या कहलाती है। तो ये जो न्यूक्लियस की कोर है, यहाँ तक नाभिक के केंद्र से इस न्यूक्लियस की कोर तक, ये नाभिक की त्रिज्या आर कहलाती है। ये हमने यहाँ पर तीन कंक्लूजन्स निकाले। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
हाँ देखिए, अब अपने पास में न्यूक्लियस के लिए कोई पर्टिकुलर बाउंड्री तो है नहीं, है ना, कोई स्पष्ट सीमा नहीं है। तो यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, इस फंक्शन के थ्रू चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन को समझना पड़ेगा, ठीक है। तो वहाँ अपने पास में जो कर्व आ रहा था वो कर्व किस टाइप से आ रहा था, वो पहले यहाँ से कांस्टेंट गया और फिर ग्रेजुअली डिक्रीज हो गया। तो चित्र में जो बी कर्व था उस कर्व को डिफाइन करने के लिए जो फंक्शन हम यूज़ करते हैं उसको बोलते हैं वुड सैक्सॉन फंक्शन, ठीक है। एक फलन है, एक फंक्शन है, उसको हम किस प्रकार से देते हैं, हम देते हैं rho r equals to rho naught plus exponential small r minus capital R upon A. अब हम देख लेते हैं यहाँ पर ये सब चीज़ें क्या हैं। देखो एक्सपेरिमेंट बहुत सिंपल है और ये समझ लो अभी आप यहाँ जो स्टडी कर रहे हो ना वो हम जैसे आ, हम कहते हैं ना कि आ, दूध को हम बॉईल करते हैं फिर उसमें से जो क्रीम निकलती है, तो हॉफस्टेडर और उनकी टीम ने तो एक्सपेरिमेंट किया, उन्होंने बहुत डेप्थ में स्टडी किया और आप लोगों को क्या मिल रहा है, आप लोगों को क्रीम मिल रही है, ठीक है। तो यहाँ पर अपने पास में सबसे पहले हम देखते हैं कि अपने पास में रो नॉट क्या है। रो नॉट अपने पास में है, जैसे ये मेरे पास में ये ये था, ठीक है, ये आर था और ये रो आर था, तो ये पॉइंट जो है ये है रो नॉट, जो अपने को मैक्सिमम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन शो कर रहा है, है ना, अधिकतम आवेश वितरण शो कर रहा है। तो अपने पास में rho r equals to rho naught and this, तो रो नॉट अपने पास में क्या है, रो मैक्सिमम है, अधिकतम आवेश वितरण है, है ना, मैक्सिमम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है। तो नाभिक के केंद्र पर, नाभिक के केंद्र पर थीटा इक्वल्स टू जीरो पर आवेश घनत्व मिलेगा किस पर, r equals to zero. Value कितनी है यहाँ, या आर इक्वल्स टू जीरो है इस पॉइंट पर, और इस पॉइंट पर थीटा भी कितना है, जीरो। तो ये कंडीशन हमें क्या मिल रही है, नाभिक के केंद्र पर मिल रही है, ठीक है। अब हम देखते हैं कैपिटल आर क्या है। अगर मैं इस एक्सप्रेशन के अंदर आर इक्वल्स टू आर रख दूँ तो ये एक्सप्रेशन कितना हो जाएगा, देखो rho r equals to rho naught as it is one plus exponential r equals to मैंने रखा आर, तो ये हो जाएगा ना आर माइनस आर, तो ये ज़ीरो हो जाएगा, है ना। तो अपने पास में कितना आ जाएगा, e to the power zero, one हो जाएगा, वन प्लस वन टू, तो रो ज़ीरो अपॉन टू। तो आर नाभिक के केंद्र से वह दूरी है जहां रो आर कितना है, रो ज़ीरो अपॉन टू है, मतलब जो मैक्सिमम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है उसका जस्ट हाफ है। जैसे सपोज किया रो नॉट यहाँ है और रो नॉट बाय टू यहाँ है, रो नॉट बाय टू यहाँ है, तो इसके कॉरेस्पॉन्डिंग मेरे को आर यहाँ मिलेगा, ठीक है। फिर ए, ए क्या है आपके पास में, ए नाभिक के पृष्ठ का मापन करता है। ए जो है वो क्या अपने को बताता है कि न्यूक्लियस की कोर कितनी कहाँ तक है, किसके रेस्पेक्ट में, चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के रेस्पेक्ट में, आवेश वितरण के रेस्पेक्ट में। इसको भी हम देख लेते हैं। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
हाँ देखिए, अब यहाँ जो अपने पास में जो कर्व आया था उसको हम थोड़ा और डीपली स्टडी करते हैं। तो यहाँ हम देखते हैं कि ये जो कर्व अपने पास में, इसमें पहले चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो कांस्टेंट रहा और उसके बाद में ग्रेजुअली डिक्रीज़ हो गया, ठीक है। तो हमने यहाँ पर क्या ऑब्जर्व किया कि रो नॉट तो मैक्सिमम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है, उसके बाद क्या हुआ कि ये यहाँ तक तो कांस्टेंट रहा, कुछ फर्मी तक तो ये कांस्टेंट रहा, आर जो है फर्मी में है, है ना, तो कुछ यहाँ तक तो कांस्टेंट रहा। उसके बाद क्या हुआ, इसमें सडन ड्रॉप हुआ। तो हमने यहाँ कंक्लूड किया कि यहाँ पर अपने पास में 0.9 रो नॉट था, मतलब मेरे पास यहाँ 90% चार्ज था और वो यहाँ से यहाँ तक में कितना डिक्रीज़ हो गया, 10% डिक्रीज़ हो गया। यहाँ पर 0.1 रो नॉट हो गया, यहाँ पर रो not central था, 0.9 हो गया और 0.9 से 0.1। तो यहाँ हमने क्या किया, इसकी मार्किंग कर दी यहाँ इस साइड और 0.1 के लिए यहाँ। तो ये जो ड्यूरेशन है, इस ड्यूरेशन के अंदर ये जो स्मॉल are की वैल्यू है, केवल इतने इतने से ड्यूरेशन के अंदर ही क्या हो रहा है आपके पास में कि चार्ज जो है वो 90% से कितना हो गया, 10% हो गया, वो डिक्रीज़ हो गया, ठीक है। दूसरा, यहाँ पर हमें पता है आर डिस्टेंस क्या है, जहाँ अपने पास में चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन क्या हो, आधा हो जाए, है ना। तो अपने पास में ये 0.5 रो नॉट यहाँ आ रहा था, रो नॉट का जस्ट हाफ, इसके कॉरस्पॉन्डिंग मैंने यहाँ एक परपेंडिकुलर डाला तो ये वैल्यू मेरे पास में आ गई आर की, है ना। अब हम इस डिस्टेंस को कैलकुलेट करते हैं। अगर मैं इस डिस्टेंस को, इस आर की वैल्यू को कैलकुलेट करूँगी तो मुझे ये मालूम पड़ जाएगा कि न्यूक्लियस में जहाँ जहाँ मेरे पास में ये यूनिफॉर्म चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है, इस कोर के बाद, इस कोर के बाद कितनी दूरी तक चार्ज फैला हुआ रहता है, है ना। यही वो जगह है ना जहाँ पे चार्ज जो है वो बिखरा बिखरा सा है, 90% से 10% तक। तो मुझे क्या करना है, ये दूरी ज्ञात करनी है। जैसे सपोज किया यहाँ तक बिखरा हुआ रहता है तो मुझे ये डिस्टेंस कैलकुलेट करनी है, ये कितना रहता है। तो उसके लिए पहले मैंने ए को कैलकुलेट किया कि 90% से चार 10% तक कितने उसमें होगा। तो हमारे पास में फंक्शन कितना है, rho r equals to rho naught and this. हमने क्या किया, पहले रो आर मेरे पास में कितना है, 90% है, 0.9 रो नॉट है, इसकी वैल्यू पुट कर दी तो रो नॉट से रो not cancel हो गया, 0.9 को आप करोगे तो ये नाइन बाई टेन हो जाएगा, है ना। इसको उल्टा किया, ten by nine equals to one plus exponential this आ गया, ठीक है। Ten by nine minus one करोगे कितना आएगा, वन बाई नाइन आएगा। फिर हमने क्या किया, यहाँ पर ए, इसका एक्सपोनेंशियल लोगे तो ये कितना हो जाएगा, log one minus log nine, log one zero हो जाएगा और log nine minus log nine, तो हमारे पास में कितना आ गया, r minus r as it is, और ए मल्टीप्लाई में चला गया, ये हो गया minus log nine. Log nine की वैल्यू कितनी है, 2.2, तो आर कितना आ गया, r equals to R capital R minus two point two A. एक वैल्यू अपने पास में आई ये, ठीक है। सेकंड हमने क्या किया, यहाँ पर देखो आप कि अपने पास में अब जब अपने पास में चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, दस परसेंट है, ज़ीरो पॉइंट वन रो not है, तो हमने इसको रख दिया फॉर्मूले में। तो यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट वन कितना हो गया, वन बाई टेन, है ना। वन बाई टेन होने के बाद में ये कितना आ गया, इसको रिवर्स करोगे, रिवर्स करोगे तो कितना आ जाएगा, ten equals to one plus this, ten में से वन माइनस किया nine, nine equals to this, है ना। लॉग नाइन कितना है, एक्सपोनेंशियल इधर गया, लॉग में हो गया, और R minus R equals to log nine A, तो आर कितना आ जाएगा, R plus two point two A. या ये जो पॉजिटिव वैल्यू आएगी, एक वैल्यू ये आ गई। ये तो मैथमेटिक्स है, आप सब लोग समझ लोगे, ठीक है। अब हम कैलकुलेट करते हैं कि यहाँ तक ये जो डिस्टेंस है, यहाँ तक देखो इसके कॉरस्पॉन्डिंग ये, ये पॉइंट और 0.1 के कॉरस्पॉन्डिंग ये पॉइंट, यहाँ मेरे पास में 90% चार्ज था और यहाँ तक जाते जाते ये चार्ज जो है ये 10% हो गया। तो ये जो परास है ये कितनी होगी, है ना। तो 90% था तब मेरे पास में आर की वैल्यू कितनी आई, तब मेरे पास में ये वैल्यू आई, और जब 10% था तो वैल्यू कितनी आई ये, तो ये ज़्यादा ग्रेटर वाली वैल्यू है ना आर की, है ना। तो हमारे पास में चार्ज जब नब्बे प्रतिशत से दस प्रतिशत हुआ, उसमें परास कितनी आएगी, R plus two point two A, इसमें से माइनस कर दिया हमने R minus two point two A, तो ये कितना आया फोर पॉइंट फोर ए, ठीक है। इसका मतलब पता चल गया हमें कि ये जो डिस्टेंस है ये कितनी है, फोर पॉइंट फोर ए है, ठीक है। अब हमें प्रयोगों से पता है कि ए की वैल्यू कितनी होती है, ए की वैल्यू होती है ज़ीरो पॉइंट फाइव फर्मी। ये हाँ देखिए मिड में रिकॉर्डिंग ये ऑफ हो गई है ना। तो देखिए ये अपने पास में ए जो है ये एक्सपेरिमेंटल डाटा से आया अपने पास में कितना ज़ीरो पॉइंट फाइव फर्मी। तो हमारे पास में यहाँ जो बिखरा बिखरा आवेश है, ये वाला जो शेल है, है ना, ये वाला जो शेल है इसको हम कैलकुलेट करते हैं। तो ये डिस्टेंस तो आई अपने पास में फोर पॉइंट फोर ए, ये वाला डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक की ये जो रेंज है ये आई फोर पॉइंट फोर ए, और इसी में ना, नाभिक का आवेश नब्बे प्रतिशत से दस प्रतिशत हुआ, बिखरा हुआ आवेश है। तो ये जो शेल है ये कितनी होगी फोर पॉइंट फोर और ए की वैल्यू रखी हमने ज़ीरो पॉइंट फाइव, तो ये कितना हो गया टू पॉइंट टू फर्मी, ठीक है। तो यहाँ पर अपने पास में जितने भी नाभिक हैं उनके लिए ये जो शेल होती है ये शेल लगभग कितनी होती है टू पॉइंट टू फर्मी रहती है, ठीक है। और हम लोग इलेक्ट्रॉन के सॉरी हम लोग नाभिक के लिए जो रेडियस कैलकुलेट करते हैं वो ऐसे कैलकुलेट करते हैं कि ये जो यहाँ से यहाँ तक ये जितना भी यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन होता है, है ना, जहाँ पर आवेश वितरण समान है, नाभिक के केंद्र से यहीं तक हम आर कैलकुलेट करते हैं। उसके बाद यहाँ यहाँ थोड़ा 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 आवेश वितरित रहता है, लेकिन हम उसको कंसीडर नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो आपके पास में रेडियस जो है वो रेडियस की क्वांटिटी यही है, और इसके सराउंडिंग में जो ये पूरा शेल आता है ये कितना आता है, किस रेंज का आता है, टू पॉइंट टू फर्मी का आता है, ठीक है।
आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लें। हाँ देखिए, Hofstadter experiment जो है उसके आधार पर जो हमें ग्राफ मिला उसको हमने वहाँ ऑक्सीजन के लिए स्टडी किया था, या हम लोग स्टडी कर रहे हैं कुछ डिफरेंट सैंपल्स के लिए, जैसे हीलियम के लिए, कोबाल्ट के लिए और गोल्ड के लिए। तो यहाँ अपने पास में देखो आप कि कुछ हल्के, ये जो अपने पास में ये जो ग्राफ आया है, है ना, इस ग्राफ को अगर हम देखें तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि जैसे हमने हायर हैवी न्यूक्लियाई के लिए देखा है ना, भारी नाभिक के लिए देखा, तो ये चार्ज डेंसिटी कुछ फर्मी कुछ फर्मी तक है ना, कुछ डिस्टेंस तक तो ये कांस्टेंट रही और उसके बाद में ये सडनली ड्रॉप हो गई। तो हम कह सकते हैं कि कुछ हल्के नाभिक हीलियम को छोड़कर सभी नाभिकों के लिए केंद्र से कुछ दूरी तक आवेश घनत्व रो कांस्टेंट रहता है, स्थिर रहता है, फिर धीरे धीरे कम होकर नाभिक के बाहर शून्य हो जाता है। तो देखो ऐसा ही हो रहा है, ये कुछ टाइम तक यहाँ कांस्टेंट रहा, फिर धीरे धीरे कम हुआ और फिर ज़ीरो हो गया। ए यू के लिए भी ये होगा, कुछ टाइम तक कांस्टेंट रहा, फिर धीरे धीरे कम हुआ, फिर शून्य हो गया, है ना। जो हैवी न्यूक्लियाई हैं हम उनकी बात कर रहे हैं, ठीक है। और हीलियम में तो ये सडनली ड्रॉप हो गया, ठीक है। सेकंड हमने क्या कंक्लूजन निकाला, नाभिक के केंद्र पर ये जो सेंटर है यहाँ थीटा इक्वल्स टू ज़ीरो है और आर इक्वल्स टू भी ज़ीरो है। तो नाभिक के केंद्र पर हल्के नाभिकों के लिए आवेश घनत्व ज़्यादा है जबकि भारी नाभिकों के लिए कम। देखो आप यहाँ पर हीलियम जो है ये लाइट न्यूक्लियाई है, इसके लिए यहाँ पर रो नॉट ज़्यादा है, रो नॉट की वैल्यू कितनी है 2.50 और कोबाल्ट जो है उसके लिए और कम है 1.25 और ए यू के लिए और कम है 1.00, ठीक है। तो यहाँ पर जो लाइटर न्यूक्लियाई है उनके लिए रो की वैल्यू ज़्यादा है, चार्ज डेंसिटी सेंटर पे ज़्यादा है हल्के न्यूक्लियाई के लिए और भारी नाभिकों के लिए कम है, ठीक है। ये दो कंक्लूजन्स हमने निकाले Hofstadter experiment से। मुझे इस टॉपिक के नोट्स तैयार करने में आठ घंटे लगे, इसको स्टडी किया फिर नोट्स तैयार किए। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, मेरा एफर्ट आपको अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर देना, ठीक है। यहाँ हम लोग स्टडी करते हैं अब इसका नेक्स्ट कंक्लूज़न कि Hofstadter प्रयोग में नाभिक की त्रिज्या का आकलन कैसे किया। पहले तो हमने देखा चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन की कहाँ तक आवेश फैला हुआ है, ठीक है। अब हम लोग देख रहे हैं कि अपने पास में उसकी त्रिज्या कैसे कैलकुलेट करनी है। तो सपोज़ किया ये मेरे पास में एक नाभिक है जिसका ये आवेश वितरण है, इसमें मैंने एक स्मॉल एलिमेंट लिया जिसका चार्ज कितना है डी क्यू और इसका वॉल्यूम कितना है डी वी है। तो यहाँ पर हम चार्ज डेंसिटी आवेश घनत्व को हम कैसे लिखते हैं, rho R equals to D Q upon D V, ठीक है। अगर मुझे पूरे नाभिक का आवेश घनत्व आवेश चाहिए है ना, तो संपूर्ण आवेश के लिए क्या करूँगी मैं, इसको इंटीग्रेट कर दूंगी डी क्यू को, तो कितना आ जाएगा integration of rho R डी वी ठीक है? अब देखो यहाँ पर रो तो आर का फ़ंक्शन है और डी वी में वेरिएबल कौन सा है? वी है ना? तो हम क्या करें, यहाँ पर एक वेरिएबल कर दें। हम डी वी को भी किससे रिप्लेस कर दें? हम इसको भी आर की फॉर्म में लिख लें। तो यहाँ हमने क्या किया? V equals to जो आपके पास में ये जो पूरा नाभिक है, इसका द्रव, इसका जो आयतन है, वॉल्यूम है वी, वो कितना होगा? Four by three pi r cube. जहाँ तक भी आवेश फैला हुआ है वहाँ तक की डिस्टेंस है आर, ठीक है। तो इसका डिफ्रेंशिएट किया d V equals to four by three pi r cube का differentiation three r square d r, three से three cancel, d V equals to कितना हो गया? Four pi r square d r. ये फॉर्म आ गई। तो हम वी को आर की फॉर्म में लिख सकते हैं। हमने यहाँ पर डी वी को रिप्लेस कर दिया, ये आर की फॉर्म में लिख दिया, ठीक है। अब यहाँ पर इन्होंने यूज़ की क्वांटम मैकेनिक्स, है ना। तो हम ज़्यादा डीप में नहीं जाएँगे, आप लोगों के सिलेबस में जितना है उस हिसाब से देख लेते हैं कि क्वांटम मैकेनिक्स जब हम यूज़ करेंगे तो हम नाभिक की त्रिज्या निकालेंगे, हम इसका वर्ग माध्य मूल मान निकालेंगे, है ना, स्क्वायर रूट मीन वैल्यू निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इसका ये एक्सपेक्टेशन वैल्यू निकाली हमने इसकी आर स्क्वायर, ये अपने पास में आ जाएगी one upon Z E R square यहाँ, और फिर उसके बाद में ये एक्सप्रेशन, ठीक है। इसमें ज़्यादा डेप्थ में मत जाओ, यहाँ हम देख लो रो आर जो है वही फंक्शन है जो हॉफस्टेटर ने यूज़ किया था, जिसकी वैल्यू ये थी, ठीक है। अब यहाँ पर इन्होंने क्या परिकल्पना ली, इन्होंने परिकल्पना ली कि नाभिक जो है ना वो दृढ़ न्यूक्लियॉनों से मिलकर के बना हुआ है, ठीक है। तो यहाँ इन्होंने क्या लिया, यहाँ इन्होंने देखा कि जो ए ग्रेटर देन ट्वेंटी है, जिनका भी ए ग्रेटर देन ट्वेंटी है उनके लिए आर प्रोपोर्शनल है किसके, A to the power one by three के, और उन्होंने यहाँ एक कांस्टेंट रख दिया are not, ठीक है। इसको हम ऐसे भी देख सकते हैं कि नाभिक जब दृढ़ न्यूक्लियॉनों से मिलकर के बना है, जिसका वॉल्यूम कितना है V equals to four by three pi r cube, ठीक है। और एक न्यूक्लियॉन का आयतन कितना है, वॉल्यूम कितना है, four by three pi r naught cube, है ना। एक न्यूक्लियॉन की रेडियस है are not. तो मैं क्या लिख सकती हूँ, नाभिक का आयतन v equals to कितना हो जाएगा, four by three pi r cube, और टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स कितने हैं, ए है। तो मैंने क्या किया, ये एक ना, एक न्यूक्लियॉन के वॉल्यूम को मल्टीप्लाई कर दिया ए से। तो अब हम इन दोनों को कैंसिल करेंगे, फोर बाई थ्री से four by three cancel, pi से पाई कैंसिल, तो आर क्यूब इक्वल्स टू कितना आ जाएगा, are not cube ए। इसको सॉल्व किया तो आर इक्वल्स टू कितना आ गया, R naught A to the power one by three, है ना। और यहाँ पर प्रयोगों से ज्ञात हो रखा है कि are not की वैल्यू जो है वो कितनी है, वन पॉइंट टू से वन पॉइंट थ्री फर्मी है। मतलब हम कह सकते हैं फर्मी मतलब, फर्मी मतलब होता है ten to power minus fifteen metre, ये होता है, ठीक है। हम ये याद रखेंगे। ये कैलकुलेट किया उन्होंने नाभिक की त्रिज्या को। अब हम लोग देखते हैं कि यहाँ जो अपने पास में, न्यूक्लियर डेंसिटी जो है वो किस टाइप से है। से एक उद्देश्य और था डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ न्यूक्लियर डेंसिटी, बहुत छोटा सा टॉपिक है, पाँच मिनट का, फटाफट कंप्लीट करते हैं।
हाँ देखिए यहाँ नाभिक का घनत्व जो है, है ना, दो उद्देश्य थे ना अपने पास में, तो सेकंड है नाभिक का घनत्व, न्यूक्लियर डेंसिटी। अच्छा, नाभिक का घनत्व हमें पता है कैसा होगा, द्रव्यमान प्रति आयतन, है ना, मास अपॉन वॉल्यूम। डेंसिटी यही होगी ना। मास को हम कैसे लिखते हैं, लास्ट वीडियोस में हमने देखा था कि हम क्या करते हैं, यहाँ पर ए को मल्टीप्लाई कर देते हैं किससे, ए एम यू से, है ना, उसकी इकाई से, द्रव्यमान की इकाई से। वॉल्यूम कितना है, फोर बाई थ्री पाई और आर क्यूब, आर क्यूब की जगह कितना आ गया, R naught cube into A, है ना, हमने उसका क्यूब कर दिया। आर इक्वल्स टू कितना है, R naught A to the power one by three, इसका आप क्यूब कर दो, यहाँ भी और यहाँ भी, ये एक्सप्रेशन आ जाएगा। अब हमने इसको सिंप्लीफाई किया, ए हमने लिखा वन ए एम यू किसके इक्वल होता है, one point six seven ten to power minus twenty seven kilogram के इक्वल होता है, ठीक है। तो ये चीज़ आ गई, ये इंटू थ्री है, ठीक है। फोर आ गया, फोर बाय थ्री था, थ्री ऊपर चला गया, उसके बाद में थ्री ऊपर चला गया, उसके बाद में यहाँ आ गया अपने पास में pi value three point one four, फिर R naught cube, R naught जो है कांस्टेंट है और ए, ए से ए कैंसिल हो जाएगा, फिर आपके पास में बाकी सारे कांस्टेंट हैं, तो आपके पास में ये वैल्यू आएगी डी जो है two into ten S to power seventeen kilogram प्रति मीटर क्यूब, जो अपने पास में कैसा है, कांस्टेंट है, ठीक है। हाँ देखिए, इससे जो कंक्लूजन्स हमारे पास में आए वो क्या है, सबसे पहले तो नाभिक का घनत्व बहुत अधिक है। क्यों अधिक है, देखो इसका डायमीटर का जो ऑर्डर आया वो आया डाय सॉरी जो इसका डेंसिटी का जो ऑर्डर आया वो कितना आया, ten to power seventeen kilogram प्रति मीटर क्यूब। और डायमीटर अपने पास में कितना है, छोटा सा है, फर्मी में ten to power minus fifteen metre में, और उसमें इतना सारा डेंस है वो, है ना, उसमें इतना सारा नाभिक के पदार्थ बढ़ा भरा हुआ है, ठीक है। तो नाभिक का घनत्व बहुत अधिक है। सेकंड थिंग, नाभिक का घनत्व द्रव्यमान संख्या ए पर निर्भर नहीं करता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ ए से ए कैंसिल हो गया, सब कांस्टेंट आए, उनको हमने कैलकुलेट कर लिया, तो नाभिक का घनत्व ए पर डिपेंड नहीं करेगा। लास्ट थिंग, सभी तत्वों के नाभिक का द्रव्यमान घनत्व का वितरण लगभग समान रहता है, क्योंकि अपने पास में डी की वैल्यू कैसी आ रही है, कांस्टेंट आ रही है ना, तो अपने पास हम ये कह सकते हैं कि सभी तत्वों का द्रव्यमान घनत्व जो है नाभिक का वो कैसा रहता है, कांस्टेंट रहता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में with the very interesting topic. तब तक के लिए आप अपनी पढ़ाई जारी रखें। All the very best, bye bye.